नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे राज्य सूचना आयोग में किस प्रकार आवेदक को भी सूचना आयोग के द्वारा भी प्रताड़ित कर मनमानी ढंग से आदेश पारित किया जाता है। ऐसे ही भ्रष्ट सूचना आयुक्त के कारण लोक सूचना पदाधिकारी का मनोबल बिहार में बढ़ा हुआ है, जिसके कारण वो मनमानी ढंग से सूचना देते हैं तथा आवेदक की हत्या तक करवाई करवा सकते हैं। ऐसी ही घटना मेरे साथ भी हुई थी। आप लोग देखें, एक बिहार में सूचना आयुक्त हैं पीसी चौधरी, उनके द्वारा किस प्रकार मनमानी ढंग से आदेश पारित किया गया है। आदेश को देखने से ही स्पष्ट होता है कि सूचना आयोग में भी राज्य सूचना आयुक्त किस प्रकार भ्रष्टाचार में संलिप्त होकर भ्रष्टाचारियों को बचाने का कार्य किया करते हैं। आज मैं सबूत के साथ आप लोगों को हर चीज़ दिखाऊंगा। आप लगातार इस वीडियो को स्पष्ट बिना स्किप किए हुए देखेंगे तथा डेट पर भी ख्याल रखेंगे। मैंने मुख्य बिंदु को डार्क कर दिया है। चलिए, जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और वे सूचना आयोग में हो रहे भ्रष्टाचार को ठीक से समझकर उनके खिलाफ भी आगे की कार्रवाई करवा सकें। तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और भारत के हर न्यायपालिका में इसकी सूचना पहुंच सके कि बिहार में किस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारियों को बचाने के कार्य खुद राज्य सूचना आयुक्त किया करते हैं। चलिए देखिए, वाद संख्या C five double G C five five zero oblique दो हज़ार बाईस, यह मेरा नाम है। यह लोक सूचना पदाधिकारी भूमि सुधार उप समाहर्ता उदासगंज मधेपुरा है। शिकायतकर्ता उपस्थित, यह पाँच बारह को आदेश पारित हुआ। लोक सूचना पदाधिकारी अनुपस्थित भी हैं। प्रपत्र को दिनांक एक ग्यारह इक्कीस को अवलोकन किया। अवलोकन से यह स्पष्ट होता है कि आवेदक द्वारा स्वयं द्वारा दिए गए प्रपत्र को की अभिप्रमाणित प्रति की मांग की गई है। स्वयं प्रपत्र को देकर फिर उसे के प्रमाणित प्रति की मांग किया जाना हास हास्यास्पद है तथा सूचना के अधिकार का दुरुपयोग है। मांगी गई सूचना suchna ka adhikar adhiniyam परिभाषा टू जो के अंतर्गत नहीं है। अब ध्यान देने वाली बात है, आप लोग ध्यान रखेंगे, एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को मैंने प्रपत्र को द्वारा कुछ बिंदुओं पर सूचना मांगी, लेकिन इन्होंने मेरी बात को नहीं सुनी ठीक ढंग से और प्रपत्र क की अभिप्रमाणित प्रति की मांग की गई। अब आप लोग ही बता सकते हैं, कोई भी व्यक्ति प्रपत्र क जब लिख ही रहा है एक ग्यारह इक्कीस को, तो वो अपने प्रपत्र क की प्रतिलिपि क्यों मांगेगा? तो आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को जो मैंने प्रपत्र को दिया था उसमें मैंने क्या मांगा था। आप लोग लगातार इस वीडियो से बने रहें और हो रहे भ्रष्टाचार को देखें कि किस प्रकार बिहार में जनता के रुपये से सूचना आयुक्त अपना पेट भरते हैं तथा भ्रष्टाचारियों को बचाने का कार्य किया करते हैं। तो आप लोग ध्यान रखें, यह मेरा प्रपत्र क है और इसमें देखिए मैंने क्या मांगा था, यह अंडरलाइन किया हुआ है एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को कि मैंने क्या मांगा है। भूमि सुधार उप समाहर्ता कार्यालय उदाकिशुनगंज, यह मेरा नाम और पूरा पता है। देखिए मैंने प्रपत्र क के माध्यम से क्या मांगा है। न्यायालय उपसमाहर्ता भूमि सुधार उप भूमि सुधार उदाकिशुनगंज में थ्री फाइव वन ऑब्लिक बाईस छः इक्कीस से शेड्यूल बारह form number fifty seven B N F number one twenty four द्वारा बाजाप्ता नकल निकलवाने हेतु आवेदन दिया गया था। दिए गए आवेदन की suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत दिए गए आवेदन की प्रमाणित छाया प्रति दी जाए। यह नकल निकलवाने हेतु फॉर्म भरा गया था, तो सूचना आयोग के सूचना आयुक्त पीसी चौधरी कहते हैं प्रपत्र क के ही यह मांग किया है। ये बिल्कुल मेरी बात को नहीं सुने और यह भ्रष्टाचारियों को बचाने के कारण खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए हैं। दूसरा, मैं जानना चाहता हूं कि नामांतरण अपील वाद एक सौ बत्तीस उन्नीस बीस के आदेश का बाजाप्ता नकल सर्वप्रथम कब और किसके द्वारा निकाला गया है? सर्वप्रथम नकल हेतु किसने और कब आवेदन दिया था? अब तक नामांतरण अपील वाद संख्या एक सौ बत्तीस उन्नीस बीस का बाजाप्ता नकल किस किस ने और कितनी बार निकाला है? शीघ्र सूचना दी जाए। नामांतरण अपील वाद एक सौ बत्तीस उन्नीस बीस के संपूर्ण अभिलेख की प्रमाणित छाया प्रति दी जाए। यह मैंने इस तरह सूचना प्रपत्र क के द्वारा मांगा था, लेकिन पीसी चौधरी जो बिहार के सूचना आयुक्त हैं, ये भ्रष्टाचारियों को बचाने में खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए हैं। अब देखिए आगे ये आदेश में क्या लिखते हैं। परिवादी के द्वारा पुनः यह सूचना की मांग की गई है कि नामांतरण अपील संख्या एक सौ बत्तीस उन्नीस बीस में अब तक बाजाप्ता नकल किस किस ने कितनी बार निकाला है। मेरी राय में इस प्रकार की सूचना मांगना किसी भी तरह से सूचना अधिकार के उद्देश्य को पूरा नहीं करता। suchna ka adhikar adhiniyam का उद्देश्य भ्रष्टाचार रोकने की परिकल्पना से गठन किया गया है और ऐसा ऐसी मांगी गई सूचना सूचना के अधिकार अधिनियम के उद्देश्य को असफल करने वाला है, अतः परिवाद पर पोषणीय नहीं है, इसे खारिज किया जाता है। अब देखिए मैंने क्या मांगा था और ये किस आधार पर एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को प्रपत्र क की अभिप्रमाणित की मांग की गई है। जब मैंने बहस किया तो इसमें इन्होंने मेरी एक भी बात को नहीं सुनी और मेरा हंसी मजाक भी उड़ाया गया था suchna aayog में, तथा मुझ पर ही सूचना अधिकार का दुरुपयोग करने का आरोप भी लगा दिया गया, जबकि पीसी चौधरी खुद भ्रष्टाचारी को बचाने में लिप्त हो गए और खुद भ्रष्टाचार में संलिप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। अब आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और न्यायपालिका को भी इसकी सूचना पहुंच सके, जिससे पीसी चौधरी बिहार के राज्य सूचना आयुक्त जो हैं उस पर भी कार्रवाई करवाई जा सके। जय हिंद।